नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुना टाइवित आलोग ऑनलाइन इस्ट्यूट में मैं गौरुब नरण्यन उम्मीद करता हूँ कि अच्छे से होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी को निरंतर रख रहे होंगे संस्तान के द्वाया लगातार आपके सफलता के लिए प्रयास किये जा रहे हैं उस एकरम में मैं यूपी स्पेशल का अंगला भाग लेकर आपके सामने उपस्तित हूँ पिछले लेक्चर में हमने जनसंख्या के साठीक आंकलों को ध्यन किया था उसके पहले भूगर्विक सानचना उतर प्रदेश की जलवायू उतर प्रदेश की भौतिक और भौतिक और भूगर्विक सानचना पड़ी थी हमने उतर प्रदेश का संच्वत पर्चा भी दिया था मैंने अपको एक आज उसके आँगे एक topic है जैसा कि thumbnail में आपने देखा है उत्तर प्रदेश की मिर्दाएं तो उत्तर प्रदेश की मिर्दाओं को आज पढ़ना इस्टार्ट करेंगे तो अगर सबसे पहले हम बात करें कि मिर्दा किसे कहते हैं स्वैल मिर्दा तो अगर मिर्दा की बात की जाए तो धरातल की सबसे उपरी परत धरातल की सबसे उपरी परत जिसमें किर्शी सम्मंदित कारी किये जाते हैं किर्शी सम्मंदित कारी किये जाते हैं उसे मिर्दा कहा जाता है क्या कहा जाता है मिर्दा कहा जाता है अब अगर बात करते हैं कि मिर्दा को प्रभावित करने वाले कारक तो मिर्दा को प्रभावित करने वाले कारकों में आपको याद रखना है तापमान वर्सा तापमान वर्षा चटान जब चटान तूटती फूटती है तो चटान के तूटने फूटने से ये चटानों के विखंडित होने से ही मिर्दा का निर्माण होता है इसलिए चटानों को मिर्दा का जनक कहा जाता मिर्दा का पिता मिर्दा कैसे क्या कहा गया जनक फादर अपस्वाई और उसके बाद ह्यूमस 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 क्या होता है तो जो जीब जन्तू होते हैं छोटे छोटे से जीब जन्तू जीब जन्तू एवं पेड़ पौधों का सड़ा गला भाग जीब जन्तु एवं पेड़ पौधों का सड़ा गला भाग अगर जीब जन्तु एवं पेड़ पौधों का सड़ा गला भाग है तो एक ऐसा योगिक होगा एक कार्बनिक होगा कैसा होगा कार्बनिक ठीक ना इतनी बात क्लियर है चलेगा अब उत्तर प्रदेश की मिर्दाओं का हम एक वर्गी करण करते हैं उत्तर प्रदेश में कौन कौन सी मातपुन मिर्दाओं हैं कई सारी मिर्दाओं की उपनाम भी है तो पहले मैं मिर्दाओं को पढ़ाओंगा उत्तर प्रदेश की मिर्दाओं को उसके बाद हम उन पढ़ाई के अध्यान के द्रिष्टी कौंड से तीन भागों विभाजित कर लिया परवत पादिये मिर्दा जो परवत होते हैं परवत के ए बात हम पहले पढ़ा चुके हैं एक माली जिएगा ये परवती छेत्र है और परवती छेत्रों का जो निचला इस्थान होता है उसस पर में दुबारा से आपको रिवाईज भी करा दूँगा एक का नाम भावर और दूसरी का नाम तराई भावर और तराई परवत पादी मिर्दा के अंतरगात आती हैं उसकों मद्य के मैदानी छेत्र की मिर्दाएं जो गंगा यमना का मैदानी छेत्र है उत्तर प्रदेश इनका निर्मान होता है, सब को समझेंगे मरुस्थली ये मिर्दा, लबणी ये छारी मिर्दा अलग है, मरुस्थली मिर्दा अलग है, भूड मिर्दा और काली मिर्दा या कपासी मिर्दा, भूड मिर्दा, काली पठारी छेत्र तो उत्तर प्रदेश में पठारी छेत्र कहा पर है दच्छुण में है बुंदेल खंड और बगेल खंड का पठारी छेत्र है उत्तर प्रदेश के दच्छुणी भागों में है तो वहाँ पर कुछ मिर्दायां पाएं जाती है जो सबसे मातपून मिर्दा है लाल मृदा, एक है पडव़ मृदा या एक carbah मृदा भी कहते हैं, पडव़भ या परवा मृदा, मार या मार मृदा, मार या मार, राकड मृदा, और एक होती है भोंटा मृदा, भोंटा मिर्दा तो यह इतनी मिर्दा हैं उत्तर प्रदेश में मुख रूप से चार पांच मिर्दाएं होती हैं भावर की मिर्दा तराई हाला में मैदान इच्छेतर होते हैं खादर मिर्दा बांगर मिर्दा और लार मिर्दा तो इनी को हम एक एक से समझते हैं भावर का मै मेधान खादर-मर्दा बांगर-म्रदा ये भाबर और तराए बलकि मैधानी छेत्र होते हैं ये अगर आप करें तो ये उत्तर-प्रदेश की उत्तरी सीमा है और उत्तर-प्रदेश की मिप्रदेशी सीमार नेपाल डेश के साथ लगती है उत्तर प्रदेश की उत्तरी सीमा जो है वो जिस देश के साथ लगती है उत्तर प्रदेश का नाम है नेपाल और नेपाल में हिमालय का सबसे दच्छनी बिस्तार है जो उत्तर प्रदेश से एक दम सेटा हुआ भाग है शिवालिक कौन सा हिमाला है यहाँ पर तो यहाँ पर जो हिमाला है इस हिमाला का नाम है शिवालिक हिमाला है शिवालिक हिमाला परवतिय छेतर से कई सारी नदियां उद्गिमित होती है कोसी नदी है घागरा नदी है तो कई सारी नदियां यहाँ से निकलती है तो जब नदिया परवतिय छित्र से उतरती है, तो परवतिय छित्रों पर ढ़लान होने के कारण जब नदिय नीचे बढ़ती है, तो इन परवतिय छित्रों का कटाओ करती है, परवतिय छित्रों का अपरदन करती है, तो जब कटाओ करती है, तो अपने साथ विसाल विसाल भ उन जलोडों को उन आउसादों को क्या करती है बहा करलाती है और उनको एक स्थान पर क्या करती है आकर छोड़ देती है उनको एक स्थान पर आकर छोड़ देती है कोई नदी जब आउसादों को लेकर पिरवाहित होती है और एक स्थान पर आकर उन आउसादों को छोड़ दे क्रिक्रिया को निच्ष्छ पढ़ कि क्या का जाता है। कौँए बार आपने एक सब्दध पढ़ रहा होगा। क्या क्या होती है। किसी नदी के द्वारा दोर होती है कैसे जंगायर ईख जा Ni उस मिट्टी को यह निच्छे पित मिर्दा कहा जाता है तो यहां पर एक मिट्टी बन गई और इस मिट्टी का जो नाम होता है इस मिट्टी का नाम है भावर 30-40 किलमीटर लंबी पट्टी के रूप में उतर प्रदेश के उतरी भागों में फैली हुई है आईएगा इस डाइगराम में बना लेते हैं नेपाल है या सिबालिक हिमाले के दच्छण में जो यहां पर मिर्दा पाई जाएगी इस मिर्दा का नाम है भावर तो भावर मिर्दा कहां पाई जा रही है हिमाले के या सिबालिक हिमाले के दच्छण में तो इस मिट्टी का नाम है भावर चुकि भावर मिर्दा में होता क्या है अवसादों का निच्छेपण बाद में पुना जब नदी इस छेतर में आती है तो इतने जाना आउसाद होते हैं कि उन आउसादों में नदीयां क्या हो जाती है उन आउसादों में नदीयां विलुप्त हो जाती है इस भावर के दच्छन में जो मैदानी छेतर पाया जाता है इस भावर के दच्छन में जो मैदानी छेतर पाया जाता है इसको क्या नाम दिया जाता है इसको नाम दिया जाता है तराई क्या नाम दिया जाता है इसको नाम दिया जाता है तराई भावर के छेतर में जो नदियां बिलुप्त हो गई है भावर के छेतर में जो नदियां बिलुप्त हो गई है वो तराई के छेतर में पुना बापिस आ जाती है और जब तराई के छेतर में पुना बापिस आती है तो भावत भायानक रूप से सतय पराती है जिस कारण से तराई के छेतर में जल भराओ की समस्या हो जाती है तो जल सारी बीमारियां डेहूं नेरियर चेकंगोंईयां जैसे रोग फैल जाते हैं अब यह तो सर न ही मिर्दा थोड़ी न ही तो हमने मैदानी छेत्र पड़ाई है मैदानी छेत्र उसमें तराई का मैदानी छेत्र, भावर का मैदानी छेत्र, मिट्टी के अंतरगती आता है, जल बराओ की समझ से उत्पन होती है, इसको हम बहुत तिक प्रदेशों भी पढ़ाएं, इसलिए जान दर टेटेल में नहीं जा रहे हैं, देखेगा, तो परवत पात की जो दो मिर दिख्तान की मिरदा खादर और बांगर, चलिएगा, इमेजन करीएगा, यहां पर एक नदी प्रभाहित हो रही है, तो नदी अपने साथ, अभी अभी मैंने बताया है, नदी अपने साथ आउसादों को वखा कर लाती है, और उन आउसादों का एक जगए पर निच्छेप नदी एक ही बार आउसादों को बहा कर लेगी नदी का कारी है कटाओ की प्रिक्रिया को जारी रखना नदी का कारी क्या है वो कटाओ की प्रिक्रिया को जारी रखती है और जो कटाओ की प्रिक्रिया में जो आउसाद वो अपने साद बहा कर ले जाती है उन आउसादों को एक जगह अपन निच्छेपित कर देती है जिस कारण से कई सारी इस्तला किरतियों का निरमार हो जाता है जैसे गोखोरचील, जैसे जलोड़ पंक जैसे जलोड़ संकू कई सारी ऐसी इस्तला किरतिया बनती है मा लीजेगा ये नदी बहर ये अभी अभी लाई गई मिर्दा है और एक किस प्रकार की मिर्दा है ये नवीन मिर्दा है अभी अभी लाई गई मिर्दा है और ये नवीन मिर्दा है और इस नवीन मिर्दा को ही हम किस नाम से जानते हैं इस नवीन मिर्दा को नाम दिया गया खादर क्या नाम दिया गिया इस नभीन मिर्दा को नाम दे दिया गिया खादर लेकन नदी एक बार ही आउसादों को बहा कर नहीं लाएती है बलकि फिर से नदी अपने साथ पानी लाएगी पानी के साथ आउसादों को बहा कर लाएगी और अब नदी क्या कर देगी अब नदी यहाँ पर आउसादों को एकत्रित कर देगी भाई जो एलो कलर का है जो कोई यह सोच रहा होगा बाबु वहाँ पर तो पहले से आ चुके है आउसाद वहाँ पर तो पहले से आउसाद एकत्रित हो चुके है अब नदी ने क्या किया यहाँ पर आउसादों को एकत्रित कर दिया अब बताईएगा दौनों मैंसे कौन नवीन कौन पुराना तो जो गिरीन कलर से मैं बनाया हूँ अवे नवीन है अवे नवीन मिर्दा है और इस नवीन मिर्दा को ही नाम दिया गया क्या इस नवीन तो अब जो यलो कलर से बनी हुई है अब ये प्राचीन हो गई अब ये कैसी हो गई है अब ये प्राचीन हो गई है तो अब ये कौन सी मिर्दा हो गई प्राचीन और प्राचीन मिर्दा के लिए जो सब्द यूज किया जाता है वो सब्द बांगर कौन सी मिंटी है तो वो है मिंटी बांगर मिंड़दा अगर मैं कहूं के 30 च्टरों में सबसे जाना कौन सी मिंटी पाए जाएगी खादर आपको एक उधारन देता हूँ माली जिएगा एक नदी का नदीए च्टर कोर नदीन बहरी है यहां भी माल लीजीगा कोई X नाम का एरिया है कोई Y नाम का एरिया है कोई Z नाम का एरिया है इस प्रकार से ऐसे सड़क जा रही है तो नदी आएगी नदी में आउसाद आएगे नदी अपने आउसादों को यहां पर एकत्रित करेगी यहां पर एकत्रित करेगी तो यहां प से तटीय छेतरों से आप दूर जाते जाएंगे तटीय छेतरों से आप दूर जाते जाएंगे आपको नई मिर्दा नहीं मिलेगी बलकि किस परकार की मिर्दा मिलेगी प्राचीन और उस प्राचीन मिर्दा को किस नाम से जानेगे बांगर तो नभीन मिर्दा जो है नभीन मि की क्या होती है बाड़ाने की संभावना होती है तो यहाँ पर बाड़ाने की क्या होगी यहाँ पर बाड़ाने की संभावना होगी अब उसने कुश्यन को reverse कर से के पूँच लिया आपसे reverse कर से कैसे पूँच लिया reverse कर के कैसे पूँच लिया बाड़ के साथ अवसादों को बहां कर लाएगी तो अवसादों को एक जंगा पहला देगी और जब आवसादों को एक जंगा पहला देगी तो मिट्टी का इर्माड हो जाएगा ए मिट्टी कहाँ पाए जाएगी तटिये चेत्रों से दूर तटिये चेत्र से दूर पाई जाएगी तटिये चेत्र से दूर होगी अगर अब मैं बात करूँ कि बताईए कौन से अधिक उपजाओ होगी तो खादर मिट्टे क्योंकि अभी अभी लाए गई नभीन मिर्दा है और इसका उपजाओ पन क्या होना चाहिए इसका उपजाओ पन अधिक होगा तो खादर मिट्टे क्या होगी यह अधिक उपजाओ होगी अधिक उपजाओ होगी किसी भी प्रकार की खाद, ना तो जैविक ना रासायनिक, किसी प्रकार की खाद डालने के कोई आवर शक्ता नहीं होती है, उसका उपजावपन अधिक होता है, तो अधिक उपजावव होगी, और बांगर क्या होगी? ये कम उपजावव होगी, बांगर क्या होगी बांगर कम उपचाओगी बोलीव तो नदी के तटिये छेत्रों में कौन सी मिट्टी पाए जाएगी तो नदी के तटिये छेत्रों में नवीन, खादर अब उतर पर रेस में इतनी सारी नदियां है इलावा सहर गंगा नदी किनारे है इलावा सहर में कौन सी मिट्टी पाए जाएगी तो इलावा सहर में खादर मिट्टी जो छेत्र गंगा नदी के एकदम जो सहर, जो नगर या जो मौले गंगा नदी से बलकुल सटे हुए होगे जहाँ पर घाट होगा, तटिये छेत्र होगा वहाँ पर सब्जी की खेतिया देखोगी अर्थ-अर्थ वहाँ पर काउं से मिट्टी पाई जाए खादर और जैसे जैसे नदी छेतर से दूर होते जाएंगे कैसी मिट्टी मिल जाएगी पुरानी और पुरानी मिट्टी को किस नाम से जानेंगे बंगर किस नाम से जानेंग पारत्ता बढ़ाने के लिए बांगर में लोगबागों ने अधिक मातरा में रासायनिक किसानों ने अधिक मातरा में रासायनिक उर्वरकों का प्रियोग किया और अधिक मातरा में रासायनिक उर्वरकों का प्रियोग किया किस मिट्टी में बांगर में और जब अधिक मात्रा में रसायनिक उर्वरकों का प्रियोग की आप तो वो रसायनिक उर्वरक कुछ मात्रा में तो कुछ मात्रा में तो पानी में या मिट्टी के साथ बुल गए और कुछ मात्रा में सतर पर रह गए और जब उस सतर पर रह गए तो पानी के साथ वो बह कर एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर चले गए जिस कारण से एक ऐसी मिट्टी का निर्माड हो गया जिसमें रासानिक उर्वरकों की या हम कह सकते हैं सिलिकेट की या मुख रूप से उर्वरक में तीन खनिज पाए जाते हैं NPK NPK खनिज पाए जाते हैं तो सिलिकेट होते हैं सिलिकेट खनिजों की क्या हो जाती है अधिकता हो जाती है तो ऐसी मिट्टी जिसमें सिलिकेट खनिजों की अधिकता हो उसे उसर मर्दा या उसे चारी मर्दा या लवणी मर्दा कहते हैं समझीगा लवर्य मिर्दा ये छारी मिर्दा बांगर छेतर में समतल भूमी होने कारण बांगर कहा है तट्ये छेतर से दूर होने कारण वो छेतर कैसे होंगे एकदम समतल होते हैं तो समतल छेत्रों में, क्या होगा? जन निकास प्रिक्रिया बहुत अधिक अच्छी नहीं होती है, पानी भरा हुआ रहता है, जो खेत हैं, उनका पानी भरा जाने के कारण, जो उर्वरक होते हैं, वो पूर्ण रूप से नहीं गोल पाते हैं, और धीरे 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 मिटी में मिल जाते हैं, दूसरे मिट्टी मिल जाते हैं, जिस कारण से उर्वकों का अधिक या सिलकेट खनेजों की मिट्टी में अधिकता हो जाती है, उसी मिट्टी को क्या नम दिया जाता है, उसर मिर्दा, उसर मिर्दा की बात करें, तो अलिगण, मैनपूरी, इटावा, कानपूर, उन्नाव, प्रताबगर, जौनपूर प्रियागराज छेत्रों में आदेख होती है प्रियागराज में गंगा नदी से जो गंगा नदी के तटे छेत्र है उनसे दूरी छेत्र में गंगा नदी के तटे छेतर से दूर छेतरों में, ठीक ना, तो जहां पर गंगा नदी प्रभायत नहीं होती, उन छेतरों में, बांगर वाले छेतरों में, ठीक ना, तो यह लबणी मिर्दा है, आएगा, लबणी मिर्दा के बाद आते हैं, मरुस्थली मिर्दा, यह तो कई बार हम लोगों नाम सुनाएं मरू स्थली मिर्दा अगर देखा जाए तो इसमें दो सब्द हैं एक मरू और एक स्थल मरू का अर्थ होता है मरा हुआ मरू कर्थ होता है मरा हुआ और इस्थल कर्थ होता है इस्थल कर्थ होता है इस्थान तो मरा हुआ इस्थान हम मरा हुआ इस्थान उसको कहते हैं जहां से उत्पादन होना समाप्त हो गया हो जहां से उत्पादन होना समाप्त हो गया हो उत्तर प्रदेश में हमने उत्तर प्रदेश की जलबायू पढ़ाई है कहां पर अधिक बरसा होती है गोरखफुर के छेतर में कहां पर कम बरसा होती है मत्रा आगरा के छेतर में तो देखिएगा मत्रा आगरा अलिगड के छेतर में सुस्किता यानि सूखा रहता है और साथी साथ भीसन गर्मी रहती है भीसन तापमान के कारण जो चटाने है वो अप्छैत इवन विखंडित हो जाती है तूट फूट जाती है और उनके तूटने फूटने से ही किस मिट्टी का निर्माण हो जाता है बालू के कड़ों में मिट्टी चटान बालू के कड़ों में परव परवर्तित हो जाती है तो इसी के लिए क्या सब द्यूज किया जाता है रे तेली मिर्दा या मरुष्थली मिर्दा क्या नाम दिया जाता है रे तेली मिर्दा या मरुष्थली मिर्दा आपको मिट्टी कैसे याद नहीं रखना है आपको याद रखना है कि इसका छेत्र कौं को हम मरुस्तली मृदा, या फिर कौन सी मृदा, रे तीली मृदा के नाम से जानते हैं, ठीक ना? अंगले देखते हैं, भूड मृदा, गंगा के मैदाणी चेतरों में, गंगा और उसकी साहिख नदियों के दोवारा जो मैंदान का निरमाड गुआ उसी को हम गंगा का मैदानी छित्र कहते हैं गंगा के मैदानी छित्रों में 10 से 20 फ्itu उचे 10 से 20 फ्ertos उचे तीली नुमा अकरती को भून कहा जाता है क्या कहा जाता है, भून कहा जाता है कोई प्रोपर जिला याद नहीं रखना आपको गंगा का मैदानी छेतर याद रखना है गंगा के मैदानी छेतर में 10 से 20 फिट उचे पीली नुमा अकृती को भून कहा जाता है और यह जो भून मिर्दा होती है और यह जो भून मिर्दा होती है यह दोमट इवन बलूई मिर्दा होती है दो मट इवन बालू के कण पाए जाएंगी बालू के अधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं कण पाए जाते हैं और कणों काकार सामानाकार से क्या होता है बड़ा होता है तो दो मट इवन बलूई मिट्टी है कौन सी भून मिर्दा कहां पाए जाएगी गंगा के मैदानी छि चुके हैं काली मर्दा को रेगोर मर्दा कहते हैं और इसमें सबसे जाना कपास की खेती होने के कारणे से कापासी मर्दा भी कहते हैं किस नाम से जानते हैं इसे कापासी मर्दा के नाम से भी जानते हैं और कापासी मर्दा के साथ साथ एक से करेल मर्दा के नाम से भी जानते ह और काली इसको ब्यापक रूप से काली पश्मी उत्तर प्रदेश के जलों में अधिक पाय जाती है बुंदेल खंड के कुछ छित्रों में ही पाय जाती है प्रताबगर के छित्र में भी हलकी हलकी मातरा पाय जाती है जहां पर भी काली मिट्टी पाय जाती है काली मिट्टी ज इसलिए हम किसी भी मिटी में हम जुआर हो गाएंगे ये बाद हम किर्सी में करेंगे ये बाद हम उत्तर प्रदेश की किर्सी में करेंगे इस पर आपको concept clear होगा थिक नब तो यहां तक हम लोगों ने जो मिटी हैं वो गंगा के मद्दवर्ती छेतर में पाए जाने वाली का मद्दवर्ती छेतर ये अमद उत्तर प्रदेश का मैदानी छेतर कहते हैं अब आते पठारी छेतर की मिर्दाओं पर अगर पठारी छेतर की मिर्दाओं की बात करते हैं तो देखेगा पठारी छेतर की मिर्दाओं को हमने एक ही पेज में विवस्तित किया है लाल मिर्द लाल मिर्दा पठारी छित्र की सबसे मातपूर मिर्दा है सरबाद एक छित्रफल पर पाई जाने वाली मिर्दा है गरेनाइट और नीज जो की प्री केमरियन युक्की चटाने हैं इनके तूटने फोटने से साथ बिंध्यन किरिम की चटानों के तूटने फोटने से किसकी प्राप्ति होती है लाल मिर्दा की प्राप्ति होती है अगर इनके हम छेत्रों की बात करें तो दच्छनी प्रियागराज कर्चना का छेत्र आपका बुंदिल खंड रीजन का जहांस लाल मिट्टी पाई जाती है किन चटानों के टूटने फूटने से बनती है ग्रेनाइट और नीश चटान या बिंद्यन किर्म की चटान से भी इसकी प्राप्ती होती दूसरी बहुत इंपोर्टेंट है बुंदेल खंड रीजन में पाई जाने वाली बहुत मात्मुण मिट्टी है बुंदेल खंड रीजन में सबसे जाना मात्रा में यही मिट्टी पाई जाती है यहां देखेगा यहां पर मात्र बुंदेल खंड के आगर हम प्रॉपर साथ जिलों की बात करें तो जहां से ललितपुर का ही नाम लिया है मैंने जहां से ललितपुर जालोन हमियतपुर बांदा महुवा चित्रगूट यह मात्मात्पूर जिले हैं चंदौली और सोनमातर की बात करें तो यह तो बगहल खंड के चेत्र में आता है इसमें मटर की किर्सी चने की किर्सी ब्यापक प्यामानी पर की जाती है साथी साथ अपने मैंथा का नाम सुनागा पिपरमेंट भी बोलते हैं मैंथा मैंथा की किर्सी भी इसमें दिक मात्रा में की जाती है उसके बाद हलके लाल रंग की बलू दो मट मिटी होती है, हलका हलका सा लाल रंग होता है, मार मिर्दा या इसी को मार मिर्दा की नाम से भी मार या मार मिर्दा, एक काली मिर्दा का ही एक रूप है, काली मिर्दा का ही रूप है, और ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश के छेत् जैसे बागपत है, सामली है, बागपत है, सामली है, हापुड है, इन छेत्रों में, यह पाई जाती है, कौन सी, मार या मार मर्दा, साथी साथ, बुन्देर खंडे रीजन में भी थोड़ी बहुत मातरा मिलती है, इसलम पठारी छेत्री मिर्दाओं में से सामल की है, राकर, राकर यार आगर मिर्दा जो होती है, वो लाल रंग की मिर्दा होती है, कैसी मिर्दी होती है, लाल रंग की मिर्दी होती है, यह भी आपके, जहां, यह भी आपके, किस के साथ मिलती है, लाल मिर्दी के साथ मिलती है, लाल भूरे रंग की मिर्दी है, जैसे जहांसी के फोकस नहीं करना है जितनी चीज़े मैं बतारूं के बल उतना ही फोकस लाल मिर्दा बिंद्या नेम गिरनायर चट्टान से निर्मेत है पड़वा मिट्टा हलके लाल रंग की मिट्टी और माड़ मिर्दा यह तीन मिर्दा यहाँ पर याद रखना है राकल भूंटा नहीं रखेंगे तब दी और वहां पर आपको केवल तराय का मैडान भाबर का मैडान खादर बांगर मिट्टा इतनी रखना है अब इसका यूज हमें next वीडियो में करेंगे इसका यूज हमें next वीडियो में करना है जब उत्तर प्रदेश की किर्सी, उत्तर प्रदेश की बागवानी फसलें, उत्तर प्रदेश की वेपसाइक फसलें, इन सब का अध्यन करेंगे, तब इन मिट्टूं को अपयोग किया जाएगा, ठीक ना? आईएगा, अब इनसे सम्मनित कुछ प्रिष्ण है, इनके आप आं कहते हैं, और जो प्राणी जलोड मर्दा होती है, उसको हम बांगर कहते हैं, इनके बल यूपीटर पैसी के द्वारा बल की बेवेन परिच्छाओं में, कई बात पूछा गया कुछन है, तो नवीन जलोड मर्दा को किस नाम से जाना जाता है, खादर के नाम से जाना जाता पड़वा मर्दा प्रदेश के के छेतर में पाई जाती है, अबद के छेतर में, यानि फैजाबाद की बात हो रही है, दौआप गंगा यामना के दौआप छेतर में, पाश्यमी उत्तर प्रदेश के छेतर में, बुंदेल खंड के छेतर में, तो सबसे अधिक मातरा में कहा बुंदेल खंड के चाटर में, जालाओन हमीरपुर के चाटर में अधिक मात्रा में पाई साथЕ। ंर्भ मृटड़ ना इसल constituents संकी ना हमें, जिसके फाया वश्क न कमें IMMERD साहरे यह यह पर करने को Purisha, कर जाते हम्या जयों करते हैं, उसके हम रहते हैं जिसमें पानी धारन की चमता अधिक होती है और सूखने पर गीली हो जाती है ये भी नहीं है बलकि क्या है गंगा के मैदानी चेतर में 10 से 20 फीट उची इस्थला किरती है तीली नुमा इस्थला किरती है उसी को क्या नाम दिया जाता है उसी को नाम दिया जाता है भूर की विशेष्टा होती हैं दलहन फसल या मोटे अनाज जैसे जो आर वाजरा मक्का चना मतर मसूर सोयबीन इस सारे के सारे जो है दलहन फसल या मोटे अनाज के अंतरगत आते हैं और इनकी किर्सी जो है वो बुंदेल खंड रीजन में देखोती है लाल मिट्टी में के कहती काली मिर्दा को अन किस नाम से जानते हैं मार राकर पड़वा करें तो काली मिट्टी के तीन नाम है ने आपको बताये थे एक तो करेल दूसरा कपासी मिर्दा और तीसरा रेगोर मिर्दा कौन सी मिट्टी रेगोर मिर्दा तो इसका सही आंसर जो होगा वो कौन सा होगा सह यह answer जो इसका होगा करें ठीक न देखेंगा आब आज बैट जा रही है आपको पढ़ाते पढ़ाते आब आज बैट जा रही है जिस परकार संस्तान आपके लिए मेहनत कर रहा है और आप से भी अपिक्ष रखता है कि आप भी उतनी ही बल्कि उससे जानदा मेहनत करें आपक कोई बात रही है आप अच्छे रास्ते पर है निश्चत रूप से आपको सफलता मिलेगी ठिकना मिलते हैं फैर नेक्स्ट वीडियो में धन्वाद